सभी दर्शकों का फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में आपके अपने YouTube channel Ayurved station पे। दोस्तों आज के वीडियो का जो टॉपिक है वो आपने थंबनेल पर देख ही लिया होगा। दोस्तों इस प्रकार की जो समस्या है वो शादी के बाद बहुत सारे युवाओं में अभी के टाइम पे आने लगी है। पहले दोस्तों ये समस्या एक उम्र के बाद आती थी, लेकिन अभी कम उम्र में भी होने लगी है। तो दोस्तों इस समस्या को दूर करने के लिए patanjali की और दिव्य फार्मेसी की जो औषधि आपको उपयोग में लेनी है वो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों कौन कौन सी वो औषधियाँ हैं, क्या उनकी प्राइस है, कितने समय तक आपको उपयोग करने पर पूरा लाभ मिलेगा और साथ ही उन औषधियों को यूज़ करने से आपको कोई साइड इफेक्ट्स या नुकसान हो सकते हैं नहीं, पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं कौन कौन सी औषधि आपको लेनी है। सबसे पहले दोस्तों आपको लेनी है patanjali की दिव्य फार्मेसी की वसंत कुसुमाकर रस। ये आपके एक ग्राम की पैकिंग में आती है, एक ग्राम की जो प्राइस है वो पाँच सौ बीस रुपये है। इसमें दोस्तों आपको दो ग्राम लेनी है, यानी कि एक एक ग्राम के आपको ये दो जो शीशे आपको लेनी है। उसके बाद दूसरी औषधि दोस्तों आपको लेनी है दिव्य फार्मेसी की मकर ध्वज रस। ये दो ग्राम की पैकिंग में आती है और दो ग्राम की जो प्राइस वो हंड्रेड रुपीज़ है। ये आपको दो ग्राम लेनी है, यानी कि एक ही शीशी लेनी है। अगली औषधि दोस्तों आपको लेनी है दिव्य वंग भस्म। ये आपको दस ग्राम लेनी है, पाँच पाँच ग्राम के दोस्तों दो पाउच आपको लेने हैं। इसकी जो प्राइस आप देखेंगे पाँच ग्राम की वो थर्टी फाइव रुपीज़ है। अगली औषधि दोस्तों आपको लेनी है वो है अबरक भस्म। अबरक भस्म दोस्तों आपको दस ग्राम में लेना है और दस ग्राम में आपको पाँच पाँच ग्राम के दो पाउच लेने पड़ेंगे। एक पाँच ग्राम की जो एम आर पी आप देख लीजिए थर्टी रुपीज़ यानी कि तीस रुपये में आएगा। नेक्स्ट आपको लेना है गिलोय सत। गिलोय सत दोस्तों आपको बीस ग्राम लेना है। ये आपको दस ग्राम की पैकिंग में मिलता है और दस ग्राम की जो प्राइस आप देख लीजिए सिक्सटी रुपीज़ यानी कि साठ रुपये के आपको दो पाउच लेने हैं। नेक्स्ट जो आपको मेडिसिन लेनी है वो है प्रवाल पिष्टी। प्रवाल पिष्टी आपको दस ग्राम लेना है, एक ही पाउच लेना है। इसकी एम आर पी आप देख लीजिए सेवेंटी रुपीज़ यानी सत्तर रुपये में आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट आपके है यौवन चूर्ण। यौवन चूर्ण दोस्तों आपको सौ ग्राम लेना है। सौ ग्राम की एम आर पी आप देख लीजिए टू फिफ्टी रुपीज़ यानी कि दो सौ पचास रुपये में आपको ये मिल जाएगा। ये दोस्तों सारी औषधियाँ आपको एक साथ लेनी है, ये आपको मिक्स करनी पड़ेगी। अब दोस्तों कैसे इसको बनाना वो आप देख लीजिए। इन सारी औषधियों को आप खोल के एक कटोरे में या किसी बर्तन में आप खाली कर लीजिए, यानी कि चूर्ण का डिब्बा है इसको खाली कर लीजिए। सारे जो पाउच है इनको भी काट के खाली कर लीजिए और जो कांच की शीशे हैं जिसमें कि दो वसंत कुसुमाकर और एक मकर ध्वज है, इनको भी आप खोल के खाली कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों आप इन सभी औषधियों को खाली करके मिक्स कर लीजिए अच्छे से। और मिक्स करने के बाद आपको इनके साठ भाग करने यानी कि सिक्सटी पार्ट में आपको इन्हें डिवाइड करना है, या फिर आप इनके साठ पुड़िया बना लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको एक एक पुड़िया सुबह शाम खाना खाने से पहले दूध के साथ लेनी है। तो पहली मेडिसिन दोस्तों आपकी ये पुड़िया हो जाएगी। अगर दूसरी जो मेडिसिन आपको लेनी है उसमें आपको लेनी है एक तो चंद्रप्रभावटी और उसके साथ में लेनी है आपको यौवनामृतवटी। तो ये दोनों टेबलेट के फॉर्म में आ जाएगी। इन दोनों में से दोस्तों आपको दो दो गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी से लेनी है, यानी कि दो गोली चंद्रप्रभावटी की और दो गोली यौवनामृतवटी की सुबह और शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी से लेनी है। तीसरी और आखिरी जो औषधि आपको लेनी है दोस्तों वो है दिव्य शुद्ध शिलाजीत। अब जब आप रात को सोते समय दूध पीते हैं तो उस समय आप दो बूंद इस शुद्ध शिलाजीत की दूध में मिला के पी लीजिए।
तो आपकी ये तीसरी औषधि हो जाएगी। तो दोस्तों आपने देख ही ली कि कुल आपको तीन प्रकार की औषधियाँ लेनी है, जिसमें कि ये चूर्ण होकर मिक्स होकर के पुड़िया बन जाएगी, दूसरी आपके टेबलेट हो जाएगी और तीसरी ये आपके शुद्ध शिलाजीत है जो कि दूध में मिला करके आपको लेना है। तो कुल आपको ये तीनों औषधियाँ लेनी है। अब दोस्तों यदि आप इन औषधियों का नियमित और बराबर सेवन करते हैं तो लगभग आपको दो से लेकर तीन महीने में पूरा रिजल्ट मिलने की संभावनाएं रहती है। अब दोस्तों बात करें ये कुल आपके जो कोर्स है लगभग कितने का पड़ जाएगा, तो ये आपको जो पूरा कोर्स है ये बाईस सौ पचपन रुपये में आपको ये जो मैंने मेडिसिन आपको बताई है सारी बाईस सौ पचपन रुपये में आपको ये patanjali के स्टोर से मिल जाएगी। और अगर आपको नहीं मिलती है तो हमारे स्टोर से आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है इन औषधियों को यूज़ करने के साथ आपको क्या क्या परहेज रखने हैं। तो दोस्तों जब भी आप इन औषधियों का सेवन करें तो धूम्रपान, तंबाकू, मद्यपान इनका सेवन बिल्कुल नहीं करें। साथ ही ऑयली फूड का उपयोग कम से कम करें, जंक फूड इसका भी उपयोग आप नहीं करें। और दोस्तों इन औषधियों के सेवन के साथ अगर आप योग प्राणायाम करते हैं, थोड़ा आसनों का अभ्यास करते हैं, कंदरासन, सेतुबंधासन, तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। दोस्तों बात आती है इन औषधियों के सेवन करने के साथ आपको कोई साइड इफेक्ट से नुकसान होने की संभावना है नहीं या नहीं, तो आपने देख ही लिया होगा सारी औषधियाँ आयुर्वेदिक है तो नुकसान होने की अभी तक कोई संभावना है नहीं। लेकिन फिर भी अगर आप सेवन करते हैं तो एक बार patanjali के जो वैद्य होते हैं उनसे कंसल्ट अवश्य कर लें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। दोस्तों आज की वीडियो की जानकारी आपको कैसे लगी या मुझे comment सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें, साथ ही आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ओम।